नमस्कार, welcome to SKILL TO WILL. मैं sandeep ray, channel sales consultant, corporate trainer and motivational speaker. और आज मैं एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का आंसर देने वाला हूं कि जब हम दुकान में जाते हैं तो हमारा प्रोडक्ट दुकानदार रखते क्यों नहीं है, क्यों मना कर देते हैं। बहुत बारी टाइम मैंने ये देखा है कि जब सेल्समैन दुकान के अंदर जाते हैं तो उनके पास प्रॉपर selling story नहीं होता है। अगर होता भी है तो उसको सही ढंग से वो बोलते नहीं है या फिर बोल पाते नहीं है, जो भी है। So we will today discuss कि एक selling story का कंपोनेंट क्या होना चाहिए, एक विनिंग selling story का कंपोनेंट क्या होना चाहिए, and how you are going to step by step create that selling story. Before that I request all of you to please subscribe to the channel, bell icon को क्लिक करना तो बिल्कुल मत भूलिएगा, so that you get a notification on time. Now देखिए, अभी एक selling story में basically there are three parts. Number one is the product story, मतलब प्रोडक्ट के बारे में। Number two is the profit story, that is दुकानदार के प्रॉफिट के बारे में। And the third is support, that is support from the company. अब इन तीनों जो पैरामीटर्स है, ये तीनों जो बकेट्स है, इनके अंदर क्या-क्या चीज और आते हैं और डिटेल में हम लोग डिस्कस करते हैं। तो प्रोडक्ट स्टोरी में सबसे पहले आता है features, benefits and USP of the product. देखिए, Features एंड Benefits क्या है इसके बारे में मैं और एक वीडियो बना चुका हूं, आपको लिंक ऊपर दिख रहा है, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दिया गया, आप चेकआउट कर सकते हो। बेसिकली हम बताना चाहते हैं कि भाई दुकानदार को कि इस प्रोडक्ट का विशेषता और लाभ क्या है, क्योंकि ग्राहक जो है Benefits खरीदते हैं, Features कम ही खरीदते हैं, कंज्यूमर्स बाय Benefits. और Benefits तो देखिए हर प्रोडक्ट का होता है। जैसे मैं, मैं कोई प्रोडक्ट बना रहा हूँ तो मेरा प्रोडक्ट में भी कोई फीचर बेनिफिट है, कोई कंपटीशन का प्रोडक्ट है उनमें भी कोई फीचर बेनिफिट है। तो मेरा प्रोडक्ट में यूएसपी क्या है जो दूसरों से अलग है, वो हमें जानना बहुत जरूरी है while delivering the product story. Product story में दूसरा इंपॉर्टेंट चीज है, you should know the different SKUs of the product कि भाई कितना पैक साइज इसका है और हर एक का MRP and what is the expiry of that particular product. छः महीने में है, बारह महीने में है, दो साल में है, whatever. You should tell the retailer clearly. Then you should tell the retailer about the target consumer. ये जो प्रोडक्ट है ये किन के लिए है, who is the ग्राहक, क्योंकि जब ग्राहक आते हैं दुकानों से खरीदते हैं, अगर दुकानदार का ध्यान में रहा तो ये प्रोडक्ट भी वो बेच सकते हैं, या फिर ग्राहक ने पूछा कोई इस टाइप के प्रोडक्ट के बारे में, या फिर ऐसा कोई नीड जो प्रोडक्ट से रिलेटेड हो, तो ग्राहक उसको इस प्रोडक्ट के बारे में बता सकते हैं। फाइनली प्रोडक्ट स्टोरी में आता है यूसेज, that is उस प्रोडक्ट को कैसे ग्राहक यूज करेंगे। कई बार मैंने ये देखा है कि कंज्यूमर प्रोडक्ट ले लेते, डायरेक्शंस फॉलो नहीं करते, उसको इस्तेमाल करते और उनको वो डिजायर्ड रिजल्ट नहीं मिलता है। तो जैसे कि मैं एग्जांपल देता हूँ, हेयर कलर टाइप का कोई प्रोडक्ट है जिसके पीछे लिखा रहेगा कि भाई इस हेयर कलर को आपको कैसे यूज़ करना है। अगर ग्राहक ने उसको यूज़ नहीं किया उस तरीके से तो उनको डिजायर्ड रिजल्ट नहीं मिलेगा। तो इससे क्या होता है, कंज्यूमर कंप्लेन आता है रिटेलर के पास और रिटेलर उसको हैंडल नहीं कर पाता है कभी-कभी अगर उसको यूसेज पता नहीं है। तो as a salesman you should educate the retailer about the usage of the product, ताकि वो ग्राहक को सही गाइड कर सके और कोई कंज्यूमर कंप्लेन आए तो उसको खुद ही वो हैंडल कर पाए। The second important part of the selling story is the profit story, that is दुकानदार का क्या फायदा है। उसमें सबसे ऊपर आएगा margin in absolute rupees, that is दुकानदार को बताओ कि पर पीस आपको इतना रुपया का फायदा होगा। आप परसेंटेज में बताओगे तो दु-, दुकानदार शायद उतना, आ, क्लियरली ना समझे, तो इट्स इंपॉर्टेंट कि आप उसको एब्सोल्यूट रुपी में कन्वर्ट करके उनको उनका फायदा समझाएं। Then talk about the schemes, क्या स्कीम है, क्या क्या स्लैब है, क्या कौन सा स्लैब में क्या फायदा होगा, यह आप उनको क्लियरली समझाएं। Finally you explain the retailers landing price. देखिए Retailer Landing Price कैसे कैलकुलेट करते हैं, इसके ऊपर मैंने और एक वीडियो बनाया है, अगर आप देखना चाहते हो तो ऊपर लिंक दिया गया है, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दिया गया है। So final retailer landing should be explain properly to retailer, ताकि दुकानदार को समझ में आए कि भाई ये हमारा मार्जिन है, ये हमारा स्कीम है और ये हमारा फाइनल एब्सोल्यूट रुपीज में गेन हो रहा है by selling each and every product. Then talk about the pay out method. देखिए अगर आप स्कीम दे रहे हो तो उसका कोई पे आउट साइकिल होगा कि भाई आप मंथली दोगे, आप क्वार्टरली दोगे, कैसे दोगे, बिल में काट के आएगा। So there is a pay out method that will be given to the retailer. तो ये आपको क्लियरली बताना है कि एसओपी क्या है। And finally you should show the retailer the scheme letter. देखिए एक होता है कि भाई हमने वर्बली बता दिया दुकानदार को, दुकानदार पता नहीं क्या समझा क्या नहीं समझा, व्हाटएवर, बट आप अगर एक स्कीम लेटर कैरी करोगे अच्छे से, उसको प्रिंट आउट लेके लैमिनेट करके दुकानदार को दिखाओगे तो दुकानदार को दिख पाएगा कि क्लियरली कितना, कौन सा प्रोडक्ट में कितना स्कीम है, कितना उसका लैंडिंग है एंड the communication की उस स्कीम का पे आउट उसको क्या मिलेगा from the company. It has come with the company logo उस पेपर के ऊपर लगा हुआ है। So it gives a lot of, um, authenticity to what the salesman is saying, और उससे कंपनी का इमेज भी बढ़ता है। Finally, in the selling story, the salesman should be talking about the company support. देखिए, हम प्रोडक्ट्स तो दे रहे हैं दुकानदार को, लेकिन हम एज अ कंपनी क्या सपोर्ट दे रहे हैं दुकानदार को, वो बताना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सपोर्ट में क्या होता है, एटीएल एक्टिविटीज़ होता है, जैसे कंपनी ने कोई ऐड चला दिया, टीवी पे ऐड आ रहा है, कोई नया कंज्यूमर प्रोमो है, कोई नया प्रोडक्ट लॉन्च है, उसका टीवी पे ऐड है, प्रिंट पे ऐड है, न्यूज़पेपर में ऐड आ रहा है, तो ये सारा चीज़ बताना दुकानदार को ज़रूरी है। मैंने ये भी देखा है कुछ अच्छे कंपनी के जो सेल्समैन होते हैं वो पूरा मीडिया प्लान लेके घूमते हैं कि भाई देखिए इस टाइम में इस चैनल पे हमारा ऐड आएगा, तो ये हमारा प्लानिंग है। So the more detail you share with the retailer the better. दूसरा है बीटीएल एक्टिविटीज़। तो बीटीएल एक्टिविटीज़ में बहुत सारे एक्टिवेशन रिलेटेड, अ, चीज़ आ जाएगा, जैसे कि आपने विंडो हायरिंग किया, आपने कुछ प्रमोटर एक्टिविटी किया, आप कुछ भी कैचमेंट एक्टिविटी कर रहे हो। So whatever you are doing to get the visibility and ensuring offtake of that brand from that particular outlet, तो वो सारे बीटीएल एक्टिविटीज आप दुकानदार को बता सकते हो, whatever is relevant for that particular retailer. And finally आप बता सकते हो कि भाई मर्चेंडाइजिंग सपोर्ट अगर कंपनी दे रही है तो किस, किस टाइप का मर्चेंडाइजिंग सपोर्ट। एक तो भाई सेल्समैन जो जा रहा है उसको ज़रूरी है कि भाई हर बार वो जाए, जब वो प्रोडक्ट का अच्छे तरीके से मर्चेंडाइजिंग करे, पोस्टर लगाए, डैंगल लगाए, ये सब तो है ही। Apart from that merchandising support, अ, अगर कंपनी अलग से दे रहा है, कोई मर्चेंडाइजर भेज रहा है, maybe it's a big outlet, maybe it's a class outlet जहाँ पे अलग से कंपनी मर्चेंडाइजिंग सपोर्ट दे रहा है, तो then it is important कि भाई हम, हम उसको भी, अ, बताएँ दुकानदार को। So these are the three different parts of the selling story, that is the product story, profit story and support. अगर आप इसको अच्छे से लिख के and you properly write it down and make the salesman understand, और उस तरीके से सेल्समैन को आप तैयार करके भेजोगे मार्केट में, तो definitely your success rate will increase. Thank you so much for watching this video. Please don't forget to like, share and subscribe, and I'll be back with more videos. Thank you.